राम राम अगर आईएस सिर्फ तुम इसलिए बन रहा हो कि तुम्हें बहुत पैसा कमाना है तो या तो तुम अपना करेक्टर थोड़ा सा लूज करो ठीक है या तो तुम्हारा करेक्टर थोड़ा सा लॉस होना चाहिए या फिर तुम्हारा दीन इमान एरा बिलकुल नहीं ह िए करहें जिस दिपलोमैट करेट हो गए यह करप्ट हो गए यकीन मानो देश उसी तिन खतम सच बता रहा है जिस दिन टिपलोमैट करवा ना उत देखा है जितना भी क्योंकि हम किसी वीडियो को बनाने के लिए कुछ भी हवावाही नहीं बोलते हैं पहले खुद रिसर्च करते हैं ठीक है तो 95% का करेक्टर एकदम क्लीन है और 5% है तो वह पकड़ जाते हैं कैसे विजलेंस टीम उनको पकड़ी लेती है तो अगर तुम इसलिए जा रहे हो कि तुम्हें करोनपती बनना है इसलिए तुम यूपीसी में आईएस में जा रहे हो तो सबसे पहली बात यह समझ लो तुम थोड़े से करेप्ट हो जाओ भी से तब तुम कमा सकते हो बाकि तुम आज के टाइम पर अगर तुम देखोगे जो नए एक कि से लिके 28 तक हैं इनके अंतर देजभक्ती का जूनून बहुत बहुत बहुतरी तो यह घूस इस तरीके की चीजों में ज्यादा इंवल्ब हो नहीं होते हैं तब ही तुमने देखा है कि इनको एक सरगारी पंगला मिलता है ठीक है इनको सरगारी गाड़ी मिल जाती है सब ही मारूती हो गई और हंद्य जितनी भी बड़ी कंपनिया यह नौकरी दे सकती क्यों क्यों कि तुम जिस पात से आया वो इनके बहुत का हो जाएक ठीक है तब तुम जाके करोनपती जरूर बन सकते हो तब है चांस तब तो है क्योंकि वो बड़ी पोस्त है ताब वहां से लेकिन तुम अगर ये सोचो कि UPSC से IS, IPS, ITS जो भी है IRS, IFS जो भी है जोईन करने के बाद अगर तुम करोणपती बन जाओगे तो इसा कभी नहीं होने वाला है BMW, Audi, Jaguar, Mercedes में तुम नहीं गूमने वाले हो वही तुम्हें सरगारी गाड़ी मिलेगी लेकिन उसकी पावर इतनी होगी कि जितनी गाड़ी आए इन सबकी पावर बहुत छोटी उसके आगे सबकी पावर खता महमत लगो तो UPSC सिर्फ वही लोग इसलिए करते हैं जिनके अंदर वाकई में अंदर से जुर्मून होता है कि वर्दी पहन के कुछ ना कुछ तो बहतरीन कर नहीं है इस बनके जिले में कुछ ना कुछ चीजें तो अच्छी करनी है उन लोगों के लिए ही है UPSC इस सबके लिए नहीं है जिनको पैसा कमाना है और पैसा कमाने के लिए आज के टाइम पे बहुत सारी फील्ड खुली है जहां पे आप करोणपती बन सकते हो लेकिन सिर्फ पैस भी के लिए उसके लिए पषफ लेना कोई बहुत बड़ी बात नहीं को से कमा सकता है कोई पए्प मशीनिरी है जिले की सब्सक्राइब कर सकता है लोग्त काहीं करते है अधिक नहीं करते हूँ है और हमने तो देखा है भी है 95% लोग एक्तम क्लीन है और वाके में वो हैं वी क्योंकि उनके पास रिटाइर्वेंट के बाद भी कुछ ज्यादा होता नहीं है वो सेलरी जो होती उसी का जो सेविंग होती बस वही होती है इसलिए करोणपती बनने के लिए यूपीस्टी नहीं किया जा सकता है राम राम जाहें